नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों, आपसे इस वीडियो में साइंस के एग्जाम में पूछे हुए प्रश्न लेकर आए हैं। वीडियो पूरा देखिए, चेक करिए कितने क्वेश्चन आपसे बनते हैं। अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ है, ले लीजिएगा पीडीएफ की लिंक पर क्लिक करके। सबसे पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने, निम्न में से कौन सी अभिक्रियाओं के युग्म हमेशा साथ साथ होते हैं? तो अभिक्रिया जिनके युग्म हमेशा साथ साथ होते हैं वो हैं उदासीनीकरण और विस्थापन अभिक्रिया। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम से गुजरती है तो डैश भौतिक मात्रा अपरिवर्तित रहती है। प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो कौन सी भौतिक मात्रा अपरिवर्तित रहती है? तो आवृत्ति जो है अपरिवर्तित रहती है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। प्रकाश के परावर्तन के नियम के अनुसार इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो प्रकाश के परावर्तन के अनुसार आपतन कोण जो है परावर्तन कोण के बराबर होता है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? राइट आंसर क्या है? तो अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण जो है कूटपाद के द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर कूटपाद प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। Right answer option number A प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया से सोडियम क्लोराइड और जल बनते हैं। ये कौन सी प्रक्रिया है जिसमें लास्ट में सोडियम क्लोराइड और जल बनते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा, किसी भी प्रक्रिया में अंतिम उत्पाद सोडियम क्लोराइड और जल अगर बनते हैं तो वह उदासीनीकरण अभिक्रिया होती है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है उदासीनीकरण अभिक्रिया। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए बतलाइए। निम्न में से कौन सा एंजाइम जो है वो लार में पाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा टाइलिन एंजाइम लार में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर है। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदा कैसा होता है? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए बतलाइए। समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब सीधा और आभासी होता है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, सीधा और आभासी होता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। प्रश्न है, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा मनुष्य श्वास ग्रहण करता है और छोड़ता है वह प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो वह प्रक्रिया जिसके द्वारा मनुष्य श्वास ग्रहण करता है और छोड़ता है तो वह प्रक्रिया श्वासोच्छ्वास प्रक्रिया कहलाती है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भोपाल गैस त्रासदी में गलती से किस जहरीली गैस का रिसाव हुआ था? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? भोपाल गैस त्रासदी में गलती से किस जहरीली गैस का रिसाव हुआ था? मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हुआ था। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, किस अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? क्या उत्तर हो जाएगा? किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ जो हैं क्या कहलाते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ जो हैं ये अभिकारक कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। इन्हें क्या, इन्हें अभिकारक कहा जाता है। सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित कौन करता है? इनमें से राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को इनमें से कौन नियंत्रित करता है? राइट आंसर क्या है? तो आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को परितारिका नियंत्रित करती है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। परितारिका प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः किसका उपयोग करती है? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः किसका उपयोग करती हैं? राइट आंसर क्या है? तो ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः ग्लूकोज का उपयोग करती हैं। ऑप्शन नंबर ग्लूकोज प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? श्वसन जो है वो किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो श्वसन ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य का गोल दिखाई देना कैसा भाला भाग गोल दिखाई देता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य का गोल दिखाई देना चपटा गोल होता है। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। किस अभिक्रिया के द्वारा पौधों में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचती है? तो कौन सी अभिक्रिया है जिसके द्वारा पौधों में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचती है? तो राइट आंसर हो जाएगा विसरण। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है विसरण अभिक्रिया प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षारक से बने लवण का पीएच मान कितना होगा? यानी कि आपसे अम्लीय पीएच मान पूछा है। प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षारक मतलब प्रबल अम्ल का पीएच मान क्या होगा? तो अम्ल का पीएच मान सात से कम होता है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, पेंडुलम की अवधि किस पर निर्भर करती है? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए बतलाइए। पेंडुलम की अवधि जो है वो किस पर निर्भर करती है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो पेंडुलम की अवधि जो है उसकी लंबाई पर निर्भर करती है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। यदि दर्पण में बना प्रतिबिंब हमेशा सीधा आकार में वस्तु के बराबर हो तो दर्पण कैसा होगा? यदि दर्पण में बना प्रतिबिंब आकार में वस्तु के बराबर और प्रतिबिंब हमेशा सीधा हो तो दर्पण कैसा दर्पण दर्पण होगा? तो ये समतल दर्पण होगा। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति क्या होती है? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए बताइए। श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति क्या होती है? तो श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति विघटन होती है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, क्षारक को जल में घोलने पर क्या मुक्त होता है? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? क्षारक को जल में घोलने पर क्या मुक्त होता है? तो क्षारक को जल में घोलने पर OH माइनस आयन मुक्त होता है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा OH माइनस आयन।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है? सही उत्तर क्या है? तो समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब काल्पनिक होता है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। प्रश्न है, खाद्य पदार्थों का पौधों में स्थानांतरण का मुख्य रूप कौन सा है? तो खाद्य पदार्थों का पौधों में स्थानांतरण का मुख्य रूप सुक्रोज है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सुक्रोज प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या पूछा गया है? निम्न में से कौन ऑक्सीकरण की अभिक्रिया नहीं है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। इनमें से कौन ऑक्सीकरण की अभिक्रिया नहीं है? सही उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ऑक्सीकरण की अभिक्रिया नहीं है। ऑप्शन नंबर सही उत्तर हो जाएगा अवक्षेपण। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब इनमें से किससे बनता है? वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब किससे बनता है? तो वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब समतल दर्पण, ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी ग्रंथि है? क्या उत्तर हो जाएगा? तो शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि राइट आंसर हो जाएगा कौन सी ग्रंथि? तो ऑप्शन नंबर यकृत, सी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी आवृत्ति स्पष्ट रूप से मानव कान के लिए श्रव्य नहीं है? तो मानव कान के लिए श्रव्य आवृत्ति इनमें से कौन सी नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा तीस हजार हर्ट्ज, क्योंकि मनुष्य बीस से बीस हजार हर्ट्ज तक बस सुन सकता है और तीस हजार हर्ट्ज जो है, माफ करिएगा, तीस हजार हर्ट्ज ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर श्रव्य आवृत्ति नहीं है। अगला क्वेश्चन, नमक के घोल में सिल्वर नाइट्रेट का घोल डालने पर दही जैसा पदार्थ होता है उत्पन्न, ये कैसी अभिक्रिया होती है जिसमें ये दही जैसा पदार्थ बन जाता है? तो नमक के घोल में सिल्वर नाइट्रेट के घोल का, नमक के घोल में सिल्वर नाइट्रेट का घोल डालने पर दही जैसा पदार्थ उत्पन्न होता है, ये उदासीनीकरण अभिक्रिया है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाने वाला दर्पण कौन होता है? तो वास्तविक वस्तु का सीधा प्रतिबिंब हमेशा बनाने वाला दर्पण जो है समतल दर्पण और उत्तल दर्पण होता है। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मनुष्य में मादा जनन अंग से किस हार्मोन का स्राव होता है? तो मनुष्य में मादा जनन अंग से जो है रिलैक्सिन हार्मोन का स्राव होता है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संक्षारण किस प्रकार की अभिक्रिया है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो संक्षारण अभिक्रिया एक उपचयन अभिक्रिया है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका प्रैक्टिस सेट पेपर साइंस का। उम्मीद करता हूं आपसे क्वेश्चन बने होंगे और आपने अच्छे स्कोर गेन किए होंगे। वीडियो को अपने दोस्तों को अपने ग्रुप में जरूर शेयर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।